गुड मॉर्निंग अभी हम अध्ययन कर रहे हैं भारतीय संविधान के अंतर्गत संघीय कार्यपालिका का। इसके अंतर्गत हमने पिछले वीडियो में भारत के राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद थे, जो भी महत्वपूर्ण प्रावधान थे, उनका अध्ययन किया। आज हम अध्ययन करेंगे भारत के उपराष्ट्रपति का। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तिरसठ, सिक्सटी थ्री निर्धारित करता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। यह पद देश का द्वितीय सर्वोच्च पद है। आधिकारिक क्रम में उसका पद राष्ट्रपति के पश्चात है। उपराष्ट्रपति का पद अमेरिकी उपराष्ट्रपति की तर्ज पर अपनाया गया है। भारत के उपराष्ट्रपति का पद देश का दूसरा उच्चतम संवैधानिक पद है। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। लेकिन वह इस अवधि के समाप्त हो जाने पर भी अपने उत्तराधिकारी के पद ग्रहण करने तक अपने पद पर बने रह सकते हैं। संविधान इस बात पर मौन है कि भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यकाल समाप्त होने से पहले जब उनका पद रिक्त हो जाता है या जब उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं, तब उपराष्ट्रपति के कर्तव्यों का पालन कौन करता है। संविधान में एकमात्र उपबंध राज्यसभा के सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति के ऐसे कर्तव्य से संबंधित है जिसका निर्वहन ऐसी रिक्ति की अवधि के दौरान राज्यसभा के उपसभापति द्वारा या भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्राधिकृत किए गए राज्यसभा के किसी अन्य सदस्य द्वारा किया जाता है। उपराष्ट्रपति अपने पद का त्याग भारत के राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देकर कर सकता है। ध्यान देवें, उपराष्ट्रपति का सामान्य कार्यकाल कितना है? पाँच वर्ष है। और उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? राष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के एक ऐसे संकल्प द्वारा पद से हटाया जा सकता है जिसे राज्यसभा के तत्कालीन सदस्यों के बहुमत ने पारित किया हो और जिसे लोकसभा सहमत हो। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने की ये प्रक्रिया है जिसका प्रारंभ राज्यसभा से होगा। राज्यसभा के तत्कालीन सदस्य अपने बहुमत से एक संकल्प पारित करेंगे और इस संकल्प से लोकसभा सहमत हो। इस प्रयोजनार्थ संकल्प को केवल तभी उपस्थित किया जा सकता है जबकि इस आशय की सूचना कम से कम चौदह दिन पहले दी गई हो।
उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और वह लाभ का कोई अन्य पद धारण नहीं करता है। जिस किसी ऐसी अवधि के दौरान उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है या राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वहन करता है, उस अवधि के दौरान वह राज्यसभा के सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन नहीं करता है और वे राज्यसभा के सभापति को संदेह किसी वेतन या भत्ते का हकदार नहीं होता है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तब वे राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं कर पाता है, नहीं करता है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या बर्खास्तगी या अन्य कारणों से हुई राष्ट्रपति के पद की नैमित्तिक रिक्ति की स्थिति में नए राष्ट्रपति का यथाशीघ्र निर्वाचन होने तक, जो किसी भी स्थिति में रिक्ति होने की तारीख से छह माह के बाद नहीं होगा, राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। यानी जब किसी भी कारण से राष्ट्रपति का पद रिक्त हो, उस परिस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। इस अवधि के दौरान उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति की सभी शक्तियां, उन्मुक्तियां और विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं और वह राष्ट्रपति को संदेह, परिलब्धियां तथा भत्ते प्राप्त करता है। भारत के संविधान का अनुच्छेद तिरसठ यह उपबंध करता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। यानी उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद तिरसठ, सिक्सटी थ्री। अनुच्छेद चौसठ और अनुच्छेद नवासी, एटी नाइन यह उपबंध करते हैं कि भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। संवैधानिक व्यवस्था में उपराष्ट्रपति का पद कार्यपालिका का भाग है, परंतु राज्यसभा के सभापति के रूप में वह संसद का भाग है। इस प्रकार उपराष्ट्रपति की भूमिका दोहरी होती है, डबल भूमिका। एक तो वह उपराष्ट्रपति के रूप में कार्यपालिका का भाग है और राज्यसभा के सभापति के रूप में वो विधायिका का भाग है। उपराष्ट्रपति का पद भारत के संविधान की एक अनूठी विशेषता है और यह पद अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति के पद के समरूप है। तो आज हमने भारत के उपराष्ट्रपति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेदों का अध्ययन किया। Thank you, thank you very much.